अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to Only Foody. आज आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही उम्दा मज़ेदार किस्म की चटनी। जब कभी आपका घर में खाना पकाने का ना दिल करे और कुछ लाइट और मज़ेदार सा खाने का दिल करे तो आप ये चटनी ज़रूर बनाएं और इसको ट्राई करें। तो चलें चलते हैं रेसिपी की तरफ। ये जो सारे इंग्रेडिएंट्स आपको स्क्रीन पे नजर आ रहे हैं ये सब जाने वाले हैं इस चटनी में। एक मीडियम साइज का प्याज हम इस्तेमाल करेंगे, तीन अदद मीडियम साइज के टमाटर लेंगे, दस से बारह हमें चाहिए होंगे लहसुन के जवे, दो अदद हरी मिर्चें और तीन लीमूओं का रस इसमें जाएगा। तो सबसे पहले मैंने पैन को जो है गरम कर लिया है मीडियम फ्लेम पे। तो इस तरह से हम प्याज, टमाटर जो है और लहसुन और ये मिर्चें, ये सब हम पाँच मिनट के लिए जो है इनको हल्का सा सिकने के लिए जो है इसमें पैन में रख देंगे और पाँच मिनट के बाद हम इसका रुख चेंज कर देंगे। तो पाँच मिनट के बाद अब जो है हम इसकी साइड चेंज कर देंगे। ये आप देख सकते हैं कि कलर जो है ये चेंज हो गया है, प्याज का भी टमाटर का भी। इससे बड़ा स्मोकी सा इफेक्ट आएगा चटनी में और बहुत ही मज़ेदार सा फ्लेवर जो है ये देगी। तो बस दो मिनट मजीद हम इसको इस पे सेकेंगे। तो दो मिनट हमने दूसरी साइड से भी इसको सेक लिया है। अब टमाटर के ऊपर से टॉप हम रिमूव कर लेंगे और इस तरीके से इसके दो दो टुकड़े कर लेंगे ताकि ये आसानी से जो है ग्राइंड भी हो जाएगा और बड़ा स्मूथ सा पेस्ट तैयार हो जाएगा। प्याज को भी हम इसी तरह से इसके चार टुकड़े हम कर लेंगे और मिर्च के ऊपर से हम ये रिमूव कर देंगे टॉप और इसको भी हम टू पीसेस में स्लाइस कर लेंगे। ठीक है, ये सब चीज़ें अब हमारी ग्राइंडर में जाने के लिए हैं तैयार। आप चाहें तो इसको नॉर्मल चटुवटे में भी कूट सकते हैं और ग्राइंडर में भी और ब्लेंडर में भी, जैसे आपको इजी हो। तो सबसे पहले मैंने इसमें टमाटर डाल दी हैं, साथ ही मैं इसमें ऐड कर दूंगी प्याज, लहसुन और हरी मिर्चें। ये सब चीज़ें डालने के बाद इसमें जो तीन अदद लीमू थे हमारे पास उसका मैं रस शामिल कर दूंगी। वन टीस्पून इसमें जाएगा नमक का, वन टीस्पून जाएगा साबुत ज़ीरा और वन टीस्पून इसमें जाएगा कुटी हुई लाल मिर्च। और ये सब चीज़ें डालने के बाद, सब चीज़ें शामिल करने के बाद थोड़ा सा मैं इसमें पानी डालूंगी ताकि जो ब्लेंडिंग है इसकी वो और भी इजी हो जाए। Just few drops of water. और ये सब चीज़ें ऐड करने के बाद मैं इनको कर दूंगी चॉप। तो हमने इसको चॉपर में चॉप कर लिया है। दो से तीन दफ़ा मैंने जस्ट इसका चॉपर को चलाया है क्योंकि हमने इसको दरदरा सा रखना है, बहुत ज़्यादा आपने इसको पेस्ट की शेप में नहीं बनाना। ये देखें कितनी उम्दा बन के हुई है तैयार और क्या ज़बरदस्त इसका कलर आया है। तो हमारी उम्दा सी smoked chutney बन के हो गई है तैयार। आप इसको सालन और रोटी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं और चावलों के ऊपर डाल के भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये आपको बहुत ही लाजवाब किस्म का जायका देगी।
अगर वीडियो पसंद आई है तो इसको अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करिएगा, इसको ट्राई करिएगा और हमें अपनी दुआओं में याद रखिएगा और हमारे चैनल Only Foody को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।